हेलो फ्रेंड्स, आज डेट है ट्वेंटी थ्री फेबररी और डे है थर्सडे। आज मैं आपको अपने Lung Experience के बारे में शेयर कर रही हूँ, जो कि मुझे कल ही हुआ है, LungBiopsy. ओके, तो क्या हुआ, फिफ्टीन फेब को मेरा लास्ट टारगेटेड सेशन था, तो हमने सोचा आज PETscan भी करा लेते ताकि हमें बार बार हॉस्पिटल नहीं जाना पड़े। तो जब हम PETscan करा रहे थे तो ऐसा कुछ नहीं था कि कुछ निकलेगा, बस ये था कि एक कंफर्मेशन हो जाता कि हाँ अभी सब कुछ ठीक है और, और कम से कम दो तीन साल तक तो अभी हम फ्री ही रहेंगे जो कैंसर वाली जो भी सारी चीज़ें हैं उनसे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ कि मेरे लंग में एक डॉट मिला जो कि बहुत ही ज़्यादा सस्पेक्टेड है और फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि वो कैंसर है और फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि वो कोई इन्फेक्शन है लंग में। तो वो इतना छोटा है कि इनिशियली डॉक्टर ने हमको बोला कि वो जैसे सूजी का कोई दाना होता है इतना बड़ा होगा कि उसमें आप निडल भी नहीं डाल सकते हो, तो बायोप्सी करना भी बहुत टिपिकल होगा। लेकिन मैं अपने रेडियोलॉजिस्ट से बात करता हूँ। आप वेडनेसडे को मेरा हुआ था PETscan और ये सब सारी चीज़ें, और हम थर्सडे को रिपोर्ट लेने गए थे, तब ये सारी चीज़ें पता चली। तो उन्होंने हमको फ्राइडे आने को बोला, फ्राइडे नहीं मंडे आने को बोला कि रेडियोलॉजिस्ट से बात करके आप आइएगा तो मंडे डिस्कस करते हैं। मंडे जब हम गए तो उन्होंने बोला कि ये पॉसिबल है और आप वेडनेसडे आइए और उनसे ज़रूर मिल के जाना जो रेडियोलॉजिस्ट हैं और आपकी बायोप्सी कराते हैं। तो ठीक है, हमें लगा जैसे पहले ब्रेस्ट की बायोप्सी वगैरह हुई थी वैसा ही कुछ होगा, बट अब डॉक्टर ने दो तीन बार हमको बोला था कि नहीं मिल के जाना है रेडियोलॉजिस्ट से, तो हम गए मिलने के लिए। तो उन्होंने मेरे हस्बैंड तो मिलना भी नहीं चाह रहे थे, बोले अब ठीक है ना सब कुछ फिक्स हो गया है, वेडनेसडे ही मिलते हैं। तो लेकिन मैंने कहा कि जब डॉक्टर बोल रहे हैं तो कुछ होगा ही, मिल लेते हैं एक बार, यहाँ पर तो है ही है हॉस्पिटल में, अलग से भी नहीं आना है। तो जब हम रेडियोलॉजिस्ट से मिले तो उन्होंने हमें बताया कि लंग की जो बायोप्सी होती है वो बहुत टिपिकल होती है, बहुत हार्ड होती है पेशेंट के लिए भी और रेडियोलॉजिस्ट के लिए भी, क्योंकि जो जैसे बलून होता है वैसा ही जो प्रोसेस लंग का होता है सेम। तो जब आप उसमें कोई निडल डालोगे तो जैसे बैलून की हवा निकलती है तो लंग की भी हवा निकलेगी, ब्लड भी निकलेगा। और इसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हम उसको रोक नहीं सकते क्योंकि वो हमारे रिब्स के अंदर होता है, ये जो लंग पार्ट है हमारे रिब्स के अंदर होता है, तो ये डायरेक्टली तो एक्सेस हम कर नहीं सकते, जो भी है वो सिरिंज के थ्रू ही हो रहा है, तो हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। वो आपकी बॉडी की हील करने पर डिपेंड करता है कि वो कितनी जल्दी हील हो जाएगी और उसका जो ब्लीडिंग है वो बंद हो जाएगा, और जो होल हुआ है जिसमें से एयर लीक हो रही है वो भी ऑटोमेटिकली बंद हो जाए, आपका बॉडी खुद ही उसको बंद कर दे, उसमें ऊपर से आप कुछ भी प्रेशर वगैरह लगा नहीं सकते हो।
और उसने हमको सारे केसेस बता दिए कि ये ये पॉसिबिलिटीज़ होती हैं और एक डेथ भी उसके टेबल पे हो रखी है। <laughs> बट उसमें ये था कि वो शायद कोई बहुत एज का पर्सन रहा होगा और उसके लंग भी बहुत ज़्यादा वीक होंगे। उस केस में एक बंदे की डेथ हो गई है। तो डेथ का नाम सुनते ही हम लोग भी थोड़ा सा शौक थे और थोड़ा डर भी गए थे कि ये कैसे होगा। बट यही था कि उसने बोला सिक्स सेवन थाउजेंड उसने किए रखे हैं बायोप्सीज जो हैं। उसमें एक केस ऐसा था, वो भी इसलिए था क्योंकि उसके लंग बहुत ज़्यादा वीक थे तो वो सर्वाइव नहीं कर पाया। खैर ठीक है। हाँ, हम भी थोड़ा परेशान थे, कराएं नहीं कराएं, क्योंकि जो डॉट आया हुआ है वो भी बहुत छोटा है, नाइन मिलीमीटर का बताया है, तो उसमें वो कैसे करेंगे। बट ये था कि अगर हम नहीं भी कराते हैं तो हम सस्पेक्टेड ही रहेंगे कि क्या है क्या नहीं है। टेंशन तो रहता ही है ना कि क्या चीज़ है। अ, अगर कैंसर है तो फिर उसका ट्रीटमेंट भी कराना है, और अगर उसको ऐसे ही छोड़ देंगे, कुछ भी नहीं नहीं कराएंगे तो बढ़ भी सकता है। क्योंकि मेरे पहले केस में यही हुआ था, फिफ्टीन डेज़ में ही मेरे जो लम्स थे वो उनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो गई थी, डबल ट्रिपल हो गई थी। और ये जो मेरा कैंसर का जो टाइप है वो भी एग्रेसिव है, तो हम उसमें चांस भी नहीं ले सकते हैं। तो मुझे तो यही था कि वन वीक भी अगर हम छोड़ेंगे तो वन वीक में भी इसका साइज़ बढ़ सकता है, क्योंकि पहले टू वीक्स में ही मैंने विजिबली नोटिस किया था कि लम्स की साइज़ बढ़ गए थे। तो फिर हमारा शेड्यूल हो गया वेडनेसडे ट्वेंटी टू फेब को, यस्टरडे बायोप्सी होना है। फास्टिंग में जाना था, हम लोग साढ़े आठ बजे निकल गए घर से और नौ बजे से पहले ही वहाँ पहुँच गए। फिर फॉर्मेलिटीज़ जो होती हैं, <clears throat> registration वगैरह जो होता है वो सब किया। और भी लोग आए थे, एक और आंटी भी आई थी, काफ़ी एज की थी वो, सिक्सटी के आसपास की रही होंगी। उनको शायद पहले कभी फालिज वगैरह की प्रॉब्लम हुई होगी, तो उनके फिंगर्स वगैरह सब टेढ़ी मेढ़ी ये सब हो रखी थी। उनका भी सेम ट्रीटमेंट होना था, I mean test होना था, लंग की बायोप्सी होनी थी। तो मैं थी, वो थी, बस हम दो थे। और भी बहुत सारे स्कैन वाले थे जो नॉर्मल सीटी स्कैन के लिए आए थे या नॉर्मल बायोप्सी के लिए होगी उनका, क्योंकि लंग वाले तो हम दो ही थे। फिर काफ़ी टाइम में हमारा नंबर आया, क्योंकि LungBiopsy में ज़्यादा टाइम लगना था, तो जो जिनको कम टाइम लग रहा था उनको वो पहले उन्होंने ले लिया, उनका पहले सीटी स्कैन कर दिया, हम लोगों का बाद में नंबर आया। आंटी को तो शायद मना ही कर दिया क्योंकि वो कपड़े चेंज किए और फिर वापस से उनको फॉर्मल ड्रेस में फॉर्मल ड्रेस में मैंने उनको देखा जो वो पहन कर आई थी, साड़ी पहन कर आई थी, यानी कि उनका कैंसिल हो गया था। फिर मेरा चांस आया। अब मैं उस थिएटर में पहुंच गई जहाँ पे ये सब स्कैनिंग और ये बायोप्सी होनी थी। तो सीटी स्कैन की टेबल पे मुझे लिटा दिया। मैं तो मेरे लेफ़्ट लंग का होना था, तो मुझे इस शोल्डर के साइड में ऐसे मुझे लेटना था, ये हैंड मेरा ऊपर था।
तो मैं ऐसे करके यूँ करके लेटी हुई थी, यहाँ से उनको ऑपरेट करना था और टेबल पे जो सीटी स्कैन की टेबल होती है उस पर मैं लेटी थी। यहाँ से फिर उन्होंने स्टार्ट किया। जो भी चीज़ें मैं यहाँ बताती हूँ वो मेरा एक्सपीरियंस होता है, एक्चुअल में क्या हो रहा है उस I don't know कि जो चीज़ जैसे लास्ट मैंने बताया था कि पीटी स्कैन में मुझे PETscan में मुझे वाटर वगैरह दिया था। अभी नेक्स्ट पीटी स्कैन में मुझे पता चला कि वाटर नहीं, कॉन्ट्रास्ट करके एक लिक्विड होता है जो फुल बॉडी में हमें पहुंचाना होता है। तो कुछ हम ड्रिंक करके लेते हैं, कुछ वो इंजेक्शन के थ्रू डालते हैं, वो कॉन्ट्रास्ट होता है। और उसके बाद हमको बहुत ज़्यादा पानी पीना होता है। लास्ट पीटी स्कैन में मुझे ना तो किसी ने पानी का बोला था और ना ही मैंने पिया, ये सोच के कि मैं सारा दिन पानी ही तो पीती रही हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। वो एक लिक्विड होता है जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होता है और उसके बाद हमको बहुत से बहुत ज़्यादा पानी पीना चाहिए ताकि वो जल्दी से जल्दी हमारी बॉडी में से निकल जाए। तो यहाँ भी जो भी चीज़ें मैं कह रही हूँ वो सिर्फ मेरा एक्सपीरियंस है, हो सकता है वो चीज़ें कुछ अलग हों, तो बस आप ना मेरे एक्सपीरियंस सोच के ही वो बातें लेना, वो कोई कोई प्रूफ नहीं है उन चीज़ों का, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम हमें सिर्फ एक ही डायरेक्शन में दिखता है। मैं यूँ करके लेटी हूँ तो मुझे सिर्फ सामने का दिख रहा है, उसमें भी मैं काफ़ी टाइम आइज़ क्लोज़ कर लेती थी क्योंकि जो बीम्स होती थी उसमें मना था कि वो आपकी आइज़ पे नहीं आनी चाहिए, जो सीटी स्कैन के जो बीम्स होती हैं। तो जब मुझे फील होता था कि मशीन अभी बंद है तो मैं खोल लेती थी, फिर लगता था मशीन स्टार्ट हो रही है तो मैं आइज़ भी बंद कर लेती थी। तो वो जो प्रोसेस था वो कुछ ऐसे था कि मुझे लिटा दिया, मेरे हैंड्स ऊपर कर दिए, मशीन स्टार्ट की, आगे पीछे मेरी पोजीशन सेट की, वो पॉइंट फाइंड किया जहाँ पे वो डॉट थी। जब वो फाइंड हो गया तो मुझे ऐसा फील हुआ कि उन्होंने कुछ मुझे मार्क लगाया है। मार्क के बाद हो सकता है कुछ पैचेस वगैरह लगाए हों। उसके बाद मुझे इंजेक्शन इंसर्ट किया। इंजेक्शन इंसर्ट करने के बाद डॉक्टर नर्स सब बाहर चले गए, फिर स्कैन स्टार्ट हुआ, फिर आए, फिर इंजेक्शन डाला, फिर स्कैन स्टार्ट हुआ। ऐसे शायद फोर फाइव टाइम्स ये प्रोसेस हुआ। फोर फाइव टाइम्स मैं इसलिए और ज़्यादा कह रही हूँ कि घर आने के बाद जब मैंने चेक किया था तो मुझे फाइव इंजेक्शन के निशान दिखे थे इधर, या थ्री फोर टाइम्स भी हो सकता है, I am not sure about this. ठीक है, तो ये सब प्रोसेस चल रहा था। उसने मुझे हिलने के लिए बिल्कुल मना किया था और मैंने कुछ वीडियोस भी देखी थी LungBiopsy की, तो उसमें भी यही था कि आपको मूव नहीं करना है। लेकिन जो वीडियोस मैंने देखी थी उसमें ये भी बताया जाता है कि आपको ब्रेथ भी रोक के रखनी होती है, क्योंकि जब आप ब्रीद इन ब्रीद आउट करते हो तो आपका लंग भी मूव करता है, वो स्क्वीज़ होता है और स्प्रेड होता है ऐसे करके। तो वो चीज़ उसने मुझे नहीं बोली थी। तो मैं बिल्कुल ऐसे लेटी थी, बिल्कुल भी हिल नहीं रही थी। थोड़ा फर्स्ट इंजेक्शन में मुझे पेन हुआ था, उसके बाद मुझे पेन भी नहीं हुआ, शायद लोकल इंजेक्शन दिया होगा।
फिर उसके बाद जब मेरा प्रोसेस चल रहा था, मैं ऐसे करके लेटी हुई थी, यहाँ पे सब लोग आ, कुछ डाल रहे थे चीज़ों को, नर्स और डॉक्टर वगैरह सब आसपास थे, और मैं चैंटिंग कर रही थी, आइज़ क्लोज थी मेरी, और मैं कोशिश कर रही थी उधर मेरा ध्यान ही ना जाए, क्योंकि अगर मुझे वहाँ पे पेन होगा तो आ, मैं चिल्लाऊंगी या जो कुछ भी है। तो मैं उधर कोशिश कर रही थी ध्यान भी ना जाए, और चैंटिंग कर रही थी, आंखें बंद ही लेटी थी। अचानक से क्या हुआ, मुझे लगा कि किसी ने मुझे यहाँ पे एकदम से चाकू मारा। लिटरली इतना फास्ट वो प्रेशर मुझे यहाँ पर फील हुआ कि मेरी चीख निकल गई। मैं इतना ज़ोर से चिल्लाई कि शायद ही मैं कभी इतना चिल्लाई होंगी। और चिल्लाई और चिल्लाने के बाद मेरा रोना शुरू हो गया। मैं मूव नहीं करी थी, मैं ऐसे थी ऐसे ही थी जैसी रही। चिल्लाई और मेरे आंसू निकलने लग गए, मैं रोने लग गई। जो डॉक्टर था उन्होंने सब कुछ वहीं का वहीं स्टॉप कर दिया। सारी शायद उन्होंने वो जो इंजेक्शन वगैरह वो जो भी डाले थे वो तुरंत वापस निकाल के मेरे बैंडेज वगैरह लगा दिए, सब स्टॉप कर दिया। हस्बैंड को बुला लिया कि भाई <laughs> ये सब कुछ हमने स्टॉप कर दिया, ये चिल्लाने लग गई हैं। तो अब मेरा मेरे तब भी आंसू चल रहे थे क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। एक्चुअल में हुआ क्या था कि जो लंग है उसमें उन्होंने सिरिंज डाली, अब उन्होंने यहाँ से डाली तो वो यहाँ पे जाके फटी। क्या हुआ, ये जो उन्होंने बोला था कि एयर निकलेगी, और जो एयर है वो इतना प्रेशर से निकलती है कि आपको अचानक से एकदम धक्का सा लगता है। और लिटरली मुझे यही फील हुआ कि मैं सोई हूँ और किसी ने मुझे चाकू इधर से मार दिया, और वो जो है यहाँ से मुझे ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई। एयर भी निकली होगी कहीं से जो भी है, लेकिन ब्लीडिंग स्टार्ट हुई और एयर भी निकली, और यहाँ पे मुझे लगा कि मुझे कुछ हो रहा है। तो मैंने डॉक्टर को बोला भी कि मेरा जो ये नली होती है यहाँ पे मुझे चोक हो गया है क्योंकि वो ब्लीडिंग आ रही होगी। एयर भी पूरा फैल गई थी क्योंकि उसमें पंक्चर तो हो गया था लंग में, तो उसका जो साइड इफ़ेक्ट वो जो हमें बता रहा था वो एक्चुअल में हो गया था। और जो इसमें अनफॉर्चुनेट चीज़ जो रही वो ये रही कि मेरी बायोप्सी नहीं हो पाई, वो वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाया या फिर पहुँच गया और वहाँ से उसको पार्ट को निकाल नहीं पाया। जो जिसके सैंपल लेने थे, जिस डॉट तक पहुँचना था उसके वो सैंपल नहीं ले पाया, मेरी बायोप्सी नहीं हो पाई। लेकिन उसके जो साइड इफ़ेक्ट थे वो सारे हो गए। मुझे बैठना मुश्किल हो गया, लेटना मुश्किल हो गया। उसने बोला कि एक घंटे तक आपको बिल्कुल भी वॉक नहीं करना है। स्ट्रेचर पे जाके मुझे इमरजेंसी रूम में शिफ्ट किया। और जो लंग के जो पूरे चारों तरफ का जो एरिया होता है वहाँ मुझे काफ़ी पेन था, तो मेरे आंसू चल ही रहे थे और मैं बता रही थी। मुझे थोड़ा गिल्टी भी फील हो रहा था कि मेरे चिल्लाने की वजह से मेरी बायोप्सी नहीं हो पाई, पूरा प्रोसेस वेस्ट गया पूरा। अब हमारा तो इंश्योरेंस था, अगर जिन लोगों की अगर इंश्योरेंस नहीं होता है, जो पे करके जाते हैं उनका तो पूरा पैसा ही बर्बाद हो जाएगा अगर वो ये आ, आ, अगर उन्होंने ऐसा किया तो, अगर चिल्लाने की वजह से उनकी बायोप्सी रुक गई तो। लेकिन मैं जानती हूँ कि मुझे क्या फ़ील हुआ था, क्या वो पेन था या क्या चीज़ थी वो मैं इसमें डिस्क्राइब नहीं कर सकती। हाँ, लेकिन जो लंग का जो वो पेन होता है वो आ, मैं बता सकती हूँ कि जब आपकी गैस्ट्रिक वगैरह की प्रॉब्लम हो जाती है तब आप लोगों ने भी फील किया होगा कि आ, कभी इधर दर्द होता है, कभी इधर दर्द होता है, जो उसी को आप वन टू लेवल ऊपर मान के चलिए, वैसा ही पेन होता है। आप थोड़ा सा मूवमेंट करोगे तो आपको ज़्यादा होगा, जितना ज़्यादा आप स्टेबल रहोगे उतना कम होगा। तो कल सारा दिन <clears throat> मुझे वो पेन रहा और नाइट में भी मैं सिर्फ ऐसे ही सोती रही, सीधा भी नहीं सोया जा रहा था क्योंकि इतना वो पेन था एयर की वजह से। अब वो एयर धीरे धीरे निकलेगी तो वो नॉर्मल होगा। अभी भी बहुत ज़्यादा नॉर्मल नहीं है, लेकिन मैं अगर जैसे बिज़ी रहती हूँ, खड़ी रहती हूँ, काम करते रहती हूँ तो ठीक रहता है, लेकिन मैं लेटती हूँ तो वो पेन मुझे फील ज़्यादा होता है। तो ये मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस है <clears throat> LungBiopsy पे। <clears throat> अगर कोई भी ये वीडियो देख रहा है जिसकी LungBiopsy होनी है तो बी प्रिपेयर। पेन नहीं होगा, घबराहट होगी, डर होगा, अचानक से एक बस्ट होगा <laughs> लंग में, तो आपको हिम्मत रखनी है। वन और टू सेकंड का वो होता है टाइम पीरियड, उसके बाद सब नॉर्मल हो जाना है। लेकिन बस वो जो पॉइंट पे आपको बिना हिले डुले रहना है, तभी आपकी बायोप्सी हो पाएगी, नहीं तो सब कुछ वेस्ट हो जाएगा जैसे मेरा हो गया। So that's all, thank you, bye.